चैनल में। तो आज हम इस कन्वर्टर के बारे में बात करने वाले हैं। ये देखिए, ये D C to D C buck converter है। इसे हम buck converter बोलते हैं, जिसे जिससे हम वोल्टेज को स्टेप डाउन कर से कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। इसमें जो आईसी लगा हुआ है एल एम पच्चीस छियानवे, ये जो आईसी दिख रहा है यही आईसी लगा है। इसी के सहायता से हम वोल्टेज को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसके कनेक्शन किस प्रकार से रहेंगे, देखिए इधर इनपुट प्लस और माइनस दिया हुआ है और यहाँ से हमें आउट मिलेगा। इसी तरह से एक जो स्टेप स्टेप अप कन्वर्टर भी आता है, ये स्टेप डाउन है। तो अगर आप किसी किसी कंपनी के जो प्रिंट रहती है उस पर इनपुट आउटपुट नहीं लिखा रहता है, अगर उस पर नहीं लिखा है तो आप सिंपली इनके कैपेसिटर्स के रेटिंग देख के आप पता कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे फिफ्टी वोल्ट का कैपेसिटर लगा है, यहाँ पे थर्टी वोल्ट। तो आपको फिफ्टी में फिफ्टी की तरफ से आपको, यानी ये स्टेप डाउन है तो फिफ्टी की तरफ से आपको स्टेप डाउन होल्ड हो रहा है, तो आप ज़्यादा वोल्ट की ओर से कम वोल्टेज की ओर लगा सकते हो उनको। तो चलिए इसको किस प्रकार से हम कनेक्शन करते हैं, पहले हम इसके कनेक्शन कर लेते हैं। उससे पहले हम ये बता देते हैं कि हम इसकी जगह अठहत्तर जीरो पाँच, अठहत्तर जीरो नौ या अठहत्तर जीरो बारह इस तरह की भी रेगुलेटर आईसी यूज कर सकते हैं। लेकिन उससे हम सिर्फ एक कस्टम वोल्ट जैसे बारह वोल्ट की अठहत्तर जीरो बारह यूज कर रहे हैं तो बारह वोल्ट ही हमें आउटपुट मिलेगा। लेकिन हमें अगर दस वोल्ट होना तो दस वोल्ट हम उससे नहीं ले पाते हैं। उसमें कुछ रेटिंग की आईसी है जैसे five volt, nine volt, twelve volt, fifteen volt, eighteen volt इस तरीके की मिल जाती है। अगर आपको थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट होना तो आपको एक तो मार्केट में मॉड्यूल अवेलेबल होता है या फिर इस तरह का buck converter का आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए हम किस तरह से इसका पहले कनेक्शन कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं किस तरह से आप इसमें वोल्टेज कम या ज़्यादा कम कर सकते हो। ज़्यादा तो नहीं कर सकते, कम कर सकते हो। तो देखिए अभी हम इसको केबल्स लगा देते हैं वायर सोल्डरिंग करके। देखिए अब <clears throat> sorry input में हम ये प्लस वाला लगा देते हैं प्लस की साइड में, और ये माइनस में हम ब्लैक लगा देते हैं। कुछ इस तरह से हमने इसे लगा दिया है। अभी हम इसको लैपटॉप के एडाप्टर से पावर सप्लाई देते हैं।
तो ये देखिए ये कन्वर्टर ऑन हो गया, इसमें एक एल ई डी है जो ग्लो हो चुकी है। तो कुछ इस तरह से देखिए अभी ये काम कर रहा है। तो चलिए अभी हम वोल्टेज मेजर कर लेते हैं। और ध्यान रखिए ये ए सी में काम नहीं करता है, ओनली डी सी में ही आपका ये सप्लाई काम करेगा। हम इनपुट पे देख लेते हैं। तो ये देखिए नाइनटीन पॉइंट फाइव फाइव वोल्ट हमें हमने इनपुट में दिया है और आउटपुट में चेक करते हैं तो आउटपुट में अभी हमें अठारह वोल्ट मिल रहा है। आप देख पा रहे हो अठारह वोल्ट मिल रहा है। हम वोल्टेज को थोड़ा कम करते हैं तो इसमें एक प्रीसेट दिया हुआ है जिससे आप वोल्टेज को कम कर सकते हो या फिर आपने जितना वोल्टेज दिया है उससे बड़ा घटाया बढ़ा सकते हो। तो अभी हम पहले देखिए वोल्टेज कम हो रहा है अभी फिफ्टीन फोर्टीन। आपको जिस तरह से वोल्ट आपको ज़रूरत है उस तरह से आप सेट कर सकते हो। ये पूरा थ्री सिक्सटी डिग्री घूमता है, जो प्रीसेट यहाँ पे दिया हुआ है ये पूरा थ्री सिक्सटी घूमता है। तो देखिए मुझे सेवन पॉइंट फाइव की ज़रूरत है तो मैं इसमें seven point six voltage set कर देता हूँ। तो इस तरह से आप इसको यूज कर सकते हैं। तो अभी आप देख पा रहे हो इसमें सेवन पॉइंट सिक्स वोल्ट मिल रहा है हमें। तो इसी हिसाब से आप इस कन्वर्टर का यूज कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि इसकी इफिशियंसी बहुत ज़्यादा होती है, इसमें ज़्यादा हीट जनरेट नहीं होती। जैसे आप अठहत्तर जीरो पाँच या अठहत्तर जीरो नौ वाला जो रेगुलेटर आईसी यूज करते हो उसके मुकाबले इसमें काफ़ी कम हीट प्रोड्यूस होती है, जिसकी वजह से इसकी इफिशियंसी बढ़ जाती है और आपको अच्छा आउटपुट प्रोवाइड हो पाता है। तो आप इसे यूज करें। ये नॉर्मल मार्केट में हंड्रेड से टू हंड्रेड के बीच में मिल जाता है या उससे भी कम में मिल जाता है, आपके मार्केट पे डिपेंड करता है वो। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.